Hello viewers, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे प्याज और बेसन की एक अनोखी सब्ज़ी, जिसे बनाना बहुत आसान है और कुछ ही मिनटों में ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन को रोस्ट करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर तीन tbsp बेसन लिया है। तो इसे पैन में ऐड कर देंगे और लगातार चलाते हुए हम बेसन को दो मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे। जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो या फिर कुछ नया खाने का मन करे तो घर में रखे हुए Ingredients का इस्तेमाल करके बहुत ही आसानी से आप इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। तो देखिए, लगातार चलाते हुए दो मिनट तक मैंने बेसन को रोस्ट कर लिया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे पैन में से निकाल लेंगे। अब सब्ज़ी बनाने के लिए पैन में तीन tbsp तेल अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें हाफ़ टी स्पून जीरा ऐड कर देंगे। जीरे को कुछ सेकंड्स तक तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। साथ ही में ऐड करेंगे दो छोटी हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने सेंटर में से कट कर लिया है और हाफ़ टी स्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक। देखिए, अगर आप लहसुन को बारीक काट कर ना ऐड करना चाहें तो इसका पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अब इन्हें तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना होने लगे। कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि लहसुन का कलर थोड़ा चेंज होने लगा है। बस इतना ही इसे फ्राई करेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे छः मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। तो हमने प्याज को इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है और प्याज को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो हमने मीडियम फ्लेम पर प्याज को तेल में तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लिया। आप देख सकते हैं कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक, हाफ़ टी स्पून अमचूर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला और एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर। इन सूखे मसालों को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो सारे मसालों को हमने प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें चार से पाँच टेबलस्पून पानी ऐड कर देंगे और प्याज को मसालों के साथ लो फ्लेम पर तब तक पकाएँगे जब तक मसालों का कच्चापन दूर ना हो जाए और प्याज की भुनाई अच्छे से ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि प्याज की भुनाई अच्छे से हो चुकी है। इस स्टेज पर हमने जो बेसन रोस्ट करके रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन ऐड करने के बाद हम इसे कवर करके कुछ देर तक और पकाएंगे। तो हमने सब्जी में बेसन ऐड करने के बाद इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पका लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और गार्निशिंग के लिए इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। तो देखा आपने, सिर्फ कुछ ही मिनटों में और कम Ingredients का इस्तेमाल करके हमने कितनी मज़ेदार सी सब्ज़ी बनाई। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।